Hello friends, welcome to online Study Bites. 9 जून 2020 का करंट अफेयर पढ़ लेते हैं और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स के साथ, इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के साथ आपको थोड़ा एक्सप्लेन भी किया जाएगा, जिससे कि आपको ये सारी चीज़ें आगे आने वाले एग्ज़ाम के टाइम तक याद रहें। 9 जून 2020 का करंट अफेयर है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे, कल मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था, उसका आंसर देख लेते हैं। तो कल का हमारा क्वेश्चन था, हाल ही में रूपर्ट हाइन का निधन हो गया है, वह एक प्रसिद्ध थे। तो वह एक फिल्म निर्माता थे, ध्यान रखिएगा रूपर्ट हाइन, और इनका निधन हो चुका है और ये फिल्म निर्माता थे। तो ये था हमारा कल का प्रश्न। और पहले आज का प्रश्न आप लोगों के लिए, आप लोगों के लिए क्वेश्चन ऑफ द डे है आज का। हाल ही में पीपीई पहनने वालों को पसीने से निजात दिलाने के लिए एक उपकरण सुमेरु पैक्स विकसित किया है, और ये सुमेरु पैक्स किसने विकसित किया है, इसका आंसर आपको कमेंट में देना है। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा इसका आंसर आपको पता है या नहीं। और आने वाले एग्ज़ाम में करंट अफेयर के क्वेश्चन आते हैं तो सारे वीडियोस ज़रूर देखें। लास्ट टाइम पर कोई तैयारी नहीं होती है और अगर आप पढ़ भी लेंगे तो बहुत ही कम चीज़ें आपको याद रहती हैं। तो आज 9 जून 2020 है, उसके करंट अफेयर पर चल लेते हैं। तो 9 जून 2020 का पहला प्रश्न है, हाल ही में विश्व महासागर दिवस कब मनाया गया? और इसका सही आंसर है ऑप्शन सी 8 जून को। सागर से संबंधित जागरूकता बढ़ाने के लिए ये विश्व महासागर दिवस मनाया जाता है और ये हर साल 8 जून को मनाया जाता है। 8 जून 2020 की जो थीम थी वो थी innovation for a sustainable ocean. तो ये 8 जून को विश्व महासागर दिवस, बहुत सारे दिवस आए हैं जून में। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा अगर आप वीडियो, अगर आप चैनल पर नए हैं तो, और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने एक ऑनलाइन कचरा प्रबंधन प्लेटफॉर्म लॉन्च किया? ऑनलाइन कचरा प्रबंधन प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया है ऑप्शन डी आंध्र प्रदेश के द्वारा। तो आंध्र प्रदेश की सरकार ने ये प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है और ये जो प्लेटफॉर्म है वो सिक्स आर पर बेस्ड है। सिक्स आर कौन कौन से? पहला आर है रीयूज़, दूसरा रिड्यूस, तीसरा रीडिज़ाइन, चौथा रिफेवराइज, पांचवा रिसाइकिल एंड छठा है रीमैन्युफैक्चर। तो ये सिक्स आर पर ये प्लेटफॉर्म ऑनलाइन कचरा प्रबंधन प्लेटफॉर्म बेस्ड है। आंध्र प्रदेश की बात आ रही है तो आंध्र प्रदेश की जो राजधानी है वो है अमरावती। आंध्र प्रदेश के सीएम हैं वाई एस मोहन रेड्डी और आंध्र प्रदेश के गवर्नर हैं विश्वभूषण।
एक और प्रश्न आंध्र प्रदेश से अक्सर क्वेश्चन में आते हुए देखा गया है कि ये क्वेश्चन है कि भाषा के आधार पर गठित होने वाला राज्य कौन सा है, पहला राज्य कौन सा है? तो भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य भी आंध्र प्रदेश है। आगे बढ़ते हैं, किस रेलवे जंक्शन को सी आई आई के द्वारा गोल्ड रेटिंग दी गई है? तो सी आई आई की फुल फॉर्म क्या होगी? कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री। इसके द्वारा एक रेलवे स्टेशन को गोल्ड रेटिंग दी गई है, उसकी अच्छी देखभाल के लिए, अच्छे रखने के लिए, तो वो दी गई है त्रिची के रेलवे स्टेशन को। त्रिची का रेलवे स्टेशन कहाँ पर है? वो है तमिलनाडु में। तमिलनाडु जो है उसका जो रेलवे स्टेशन है, जो आपने सुना होगा तिरुचिरापल्ली भी उसको कहा जाता है, तो वही है त्रिची। आगे बढ़ लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। किस देश के पूर्व फुटबॉलर हमजा खोया का निधन हुआ है? तो हमजा खोया का निधन अभी हाल ही में कोविड नाइन्टीन यानी कि कोरोना वायरस की वजह से हो गया है। और वो किस देश को बिलोंग करते थे? तो वो देश था भारत। इसीलिए ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और ये आज के वीडियो में शामिल है। तो कोरोना वायरस की वजह से हमजा खोया का निधन हो गया। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये हैं हमजा खोया और ये भारत के ही पूर्व फुटबॉलर थे। आगे प्रश्न है, हाल ही में खेल मंत्रालय ने किस मंत्रालय के साथ मिलकर दस स्वदेशी खेलों को बढ़ावा देने के लिए फिल्म श्रृंखला का निर्माण करने की घोषणा की है? और ये घोषणा की गई है ऑप्शन सी एम एच आर डी के द्वारा। तो 10 स्वदेशी खेलों को बढ़ावा देने के लिए एम एच आर डी ने फिल्म श्रृंखला का निर्माण करने की घोषणा की है। अब एम एच आर डी क्या होता है? एम एच आर डी है मानव संसाधन विकास मंत्रालय। एम एच आर डी के जो मंत्री हैं वो कौन है? रमेश पोखरियाल निशंक। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में गूगल क्लाउड ने भारत में अपने वरिष्ठ निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो आंसर है अनिल वल्लूरी। अनिल वल्लूरी को गूगल क्लाउड ने अपने वरिष्ठ निदेशक के रूप में नियुक्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में जी ट्वेंटी समूह ने कोविड नाइन्टीन महामारी के लिए कितने बिलियन डॉलर देने की घोषणा की है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन सी 21 बिलियन। तो जी ट्वेंटी समूह में 20 देश नहीं है, बल्कि एक यूरोपीय यूनियन है और जो बाकी के 19 हैं वो देश हैं, तो टोटल बन जाता है 20, इसीलिए इसको कहते हैं हम जी ट्वेंटी। जी ट्वेंटी का जो हिस्सा है उसमें भारत भी शामिल है। जी ट्वेंटी का जो बीस बीस का सम्मेलन है वो कहाँ पर होगा? वो होगा रियाद में। रियाद कहाँ पर है? रियाद है सऊदी अरेबिया में। कब होगा ये? इक्कीस नवंबर को होगा जी ट्वेंटी बीस बीस का सम्मेलन। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में किस राज्य सरकार ने कॉलेजों में मुफ्त प्रवेश की घोषणा की है? यानी कि अगर आपको ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन करना है तो आपसे कोई भी फीस नहीं ली जाएगी आपके एंट्री के समय, और वह राज्य है असम। असम ने कहा है कि कॉलेजों में प्रवेश के लिए समय कोई भी फीस आपसे नहीं ली जाएगी ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए, तो मुफ्त प्रवेश दिया है और ये है असम की सरकार। असम की बात आ रही है तो राजधानी क्या होगी इसकी? दिसपुर होगी। सीएम कौन है इसके? सर्बानंदा सोनोवाल। और अगर बात करें गवर्नर की तो गवर्नर हैं जगदीश मुखी। असम से संबंधित एक और क्वेश्चन अक्सर देखा गया है एग्जाम में, वो है काजीरंगा नेशनल पार्क से संबंधित। तो एक सींग गैंडा के लिए कौन सा नेशनल पार्क प्रसिद्ध है? वो है काजीरंगा नेशनल पार्क। या फिर प्रश्न आता है काजीरंगा नेशनल पार्क कहाँ पर है, तब आपका आंसर क्या होगा? असम। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था असम से संबंधित। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में वेस्टर्न कोल फील्ड्स अत्सा कोयला खदान का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो ये किया गया है ऑप्शन बी महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र में इसका उद्घाटन उद्धव ठाकरे के द्वारा किया गया है, जो कि सीएम है महाराष्ट्र के। महाराष्ट्र की कैपिटल मुंबई है और महाराष्ट्र के गवर्नर भगत सिंह कोश्यारी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में स्विट्ज़रलैंड में किसे भारत का नया राजदूत नियुक्त किया है? तो काफ़ी सारे राजदूत नियुक्त किए गए हैं अलग-अलग जगह पर और सारी इन्फॉर्मेशन आपको हर वीडियो में दी गई है। तो इसका आंसर है स्विट्ज़रलैंड में जो नियुक्त हुई हैं उनका नाम है मोनिका मोहता। स्क्रीन पर आप देख सकते हो मोनिका मोहता है ये, इनका पिक्चर आपको दिखाई दे रहा है और ये स्विट्ज़रलैंड में नई राजदूत नियुक्त की गई हैं। अच्छा, कौन-कौन से और राजदूत नियुक्त किए गए हैं? गायत्री कुमार जो ब्रिटेन में उच्चायुक्त हैं। उच्चायुक्त जहाँ पर ब्रिटेन जो है, ब्रिटेन और उसके द्वारा जो कंट्रोल कंट्री थी, जो यानी कि गुलाम देश थे ब्रिटेन के, वहाँ पर राजदूत नियुक्त नहीं किए जाते, वहाँ पर उच्चायुक्त नियुक्त किए जाते हैं। बाकी जो फ्री कंट्रीज़ हैं वहाँ पर राजदूत नियुक्त किए जाते हैं, बस यही अंतर है। तो गायत्री कुमार उच्चायुक्त हैं ब्रिटेन में।
सुशील कुमार सिंघल को पापुआ न्यू गिनी में उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है। सिबी जॉर्ज को कुवैत में राजदूत, रवीश कुमार को फिनलैंड में राजदूत, राहुल श्रीवास्तव को रोमानिया में राजदूत नियुक्त किया है। और अब स्विट्ज़रलैंड की बारी आ चुकी है, जिसमें किया है मोनिका मोहता को राजदूत नियुक्त। तो ये थे अब तक के उच्चायुक्त और राजदूत की लिस्ट जो कि नियुक्त किए गए हैं हाल ही में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने अपने सबसे बड़े जैव विविधता पार्क का उद्घाटन किया है? तो हाल ही में सबसे बड़े जैव विविधता पार्क का उद्घाटन किया गया है ऑप्शन ए उत्तराखंड के द्वारा। उत्तराखंड में हल्द्वानी नामक जगह पर यह जैव विविधता पार्क का उद्घाटन किया गया है। देहरादून उत्तराखंड की राजधानी है। उत्तराखंड के सीएम त्रिवेंद्र एस रावत हैं और उत्तराखंड के जो गवर्नर हैं वो हैं बेबी रानी मौर्य। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में आठ देशों के व्यवस्थापक ने किस देश को मुकाबला करने के लिए नए गठबंधन का गठन किया है? तो आठ देशों ने एक गठन किया है, एक गठबंधन बनाया है मुकाबला करने के लिए, और वो देश है चीन से। चीन से यानी कि चीन अपने ट्रेड रिले रिलेशन को में कोई नुकसान ना पहुंचा दे, कोई इशू ना कर दे, इससे बचने के लिए या इस समस्याओं का समाधान निकालने के लिए इन आठ देशों ने गठबंधन बनाया है। और वो आठ देश कौन-कौन से हैं ये भी आप ध्यान रखिए। पहला है यूएस, दूसरा है जर्मनी, तीसरा है यूके, चौथा है जापान, पांचवा है ऑस्ट्रेलिया, छठा है कनाडा, सातवां है स्वीडन और आठवां है नॉर्वे। तो ये आठ देश हैं, इन्होंने एक व्यवस्थापना की है, एक व्यवहार, एक नया गठबंधन बनाया है। किससे मुकाबला करने के लिए? चीन से मुकाबला करने के लिए। तो ये आठ देशों के नाम भी आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, उस मंत्री का नाम बताइए जिसमें राजमार्गों पर मानव और पशु मृत्यु रोकथाम पर राष्ट्रीय जागरूकता अभियान शुरू किया है। और इसका सही आंसर है option B Nitin Gadkari. Next question की ओर बढ़ लेते हैं। हाल ही में रिचर्ड डॉकिंस पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने? तो रिचर्ड डॉकिंस पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय बने हैं option B Javed Akhtar. Akshay Kumar Forbes ने सबसे अमीर लोगों की लिस्ट जारी करी थी, उसमें 52 वे नंबर पर आने वाले इकलौते भारतीय अक्षय कुमार हैं जो सबसे ज़्यादा अमीर हैं और अर्न करते हैं साल में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
अभी हाल ही में किस देश ने वंदे उत्कल जननी को अपना राज्य गीत बनाया है? हाल ही में वंदे उत्कल जननी को अपना राज्य गीत बनाया गया है और वो है उड़ीसा या ओडिशा। ओडिशा के द्वारा वंदे उत्कल जननी को अपना राज्य गीत बनाया गया है। और उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। उड़ीसा के सीएम कौन है? नवनीत, नवीन पटनायक। और उड़ीसा के गवर्नर हैं गणेशी लाल। तो इसी के साथ आज के ये क्वेश्चन यहाँ पर एंड होते हैं। अब आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो, तो वहाँ पर भी जाकर आप मुझे फॉलो करें। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, सपोर्ट करें और पढ़ते रहें। अभी के लिए इतना ही। Bye bye, take care and thanks for watching.